अगर आपके भी पास है प्रीमियम टॉपोलाइट whipping cream और इससे एकदम परफेक्ट तरीके से अगर आप whipping cream बनाना चाहते हैं, Cake की आइसिंग करना चाहते हैं, तो सिर्फ तीन स्टेप को जरूर फॉलो करना, जो कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाले हूँ। तो सबसे पहले आप क्या करें, इस वीडियो को शेयर सिर्फ जरूर कर लीजिए, Goldie's Kitchen को फॉलो जरूर करिए। तो आइए शुरू कर लेते हैं। प्रीमियम टॉपोलाइट whipping cream जो कि आजकल आपने देखा होगा हर बेकरी में अवेलेबल होता है, चाहे वो छोटा शहर हो या बड़ा शहर या छोटा गांव, हर जगह आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और अदर ब्रांड्स की अगर बात करें तो अदर ब्रांड्स में आपको काफ़ी चीज़ें नहीं मिलेंगी। तो बहुत लोगों ने मुझे कमेंट में कहा था कि ये ट्रोपोलाइट whipping cream perfect cream कैसे इससे बनाए, क्योंकि काफ़ी लोगों के क्रीम बिगड़ गए। तो आज आप ना कुछ स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपकी भी क्रीम एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगी। तो इस एक किलो पैकेट से आप आराम से ढाई किलो तक के Cake को आप आइसिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, एक बोल लेना है। अगर बोल ठंडा होगा तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज कोई बात नहीं। तो जब भी आप Cake बनाने के लिए whipping cream का इस्तेमाल करें, आप फ्रिज से पहले आधे घंटे के लिए उसे बाहर निकाल दें, उसके बाद आप उसका इस्तेमाल करें। और इस क्रीम को ना हमें बहुत ज़्यादा क्रिस्टलाइज नहीं बनाना है, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडा होगा और उसमें आप इसे विप करेंगे तो उसमें थोड़े छोटे छोटे क्रिस्टल आ जाते हैं। तो सबसे अच्छा आप क्या करिए, आप इसे आधे घंटे के लिए बाहर रखिए, उसके बाद क्या करिए, इसे अच्छी तरीके से फेंट लीजिए, क्योंकि जैसे जमुना नदी होती है उस तरीके से आपको इसका टेक्सचर करना है। जैसे कि मैं मजाक कर रही हूँ, जैसे आपने देखा होगा ना दही का टेक्सचर होता है एकदम थिक, वैसा होना चाहिए इसका टेक्सचर एकदम परफेक्ट। तो अब इस स्टेज पे हम इसे अच्छी तरीके से विप करेंगे, क्योंकि ये जो क्रीम है काफी ठंडी है अभी भी। तो अब फटाफट से इसे विप करना स्टार्ट करते हैं। विप करने के लिए आप विपिंग मशीन का इस्तेमाल करें और किसी बड़े बर्तन में आप इसे विप करें। जितना इसमें एयर जाएगा उतनी अच्छी तरीके से ये फूलेगा और फटाफट ये काम करेगा। तो जितना अच्छा ये ठंडा होगा क्रीम, उतनी जल्दी जल्दी आप देखेंगे whipping cream आपकी तैयार होगी और फ्लफी बन के तैयार हो जाएगी। कुछ लोग यहाँ पे गलती क्या करते हैं कि फ्रिज में से डायरेक्टली whipping cream निकालते हैं, उसे फटाफट से मशीन से अच्छे से प्रेस करके आप विप करना शुरू करते हैं। उसमें क्या होगा ना, जैसे जैसे ये फ्लफी होगा ना, इसमें आइस क्रिस्टल आ जाएंगे, जो कि बाद में आपके Cake के लिए अच्छा नहीं है और लुक भी उतना अच्छा नहीं आएगा। तो जैसा आपने स्टार्टिंग में देखा कि मैंने whipping cream को थोड़ा ठंडा किया, उसके बाद उसे अच्छी तरीके से मिक्स किया और उसके बाद मैंने विप किया। विप करते समय मशीन का जो लेवल है वो डायरेक्टली आप फाइव या थ्री पे मत लेके जाइए, पहले आप वन से स्टार्ट करिए, फिर टू पे लेके जाइए, उसके बाद आप डायरेक्टली थ्री फोर फाइव जिस पे भी आपको रखना है रख सकते हैं। तो मैंने आपको पूरे दो हैक बता दिए कि आपको क्रीम कैसे रखना है, मशीन का लेवल कितना लेके जाना है और इसे लगभग दस से बारह मिनट लगेंगे विप करने के लिए, ताकि अच्छी तरीके से आपका ये जो क्रीम है परफेक्टली बन करके तैयार होगा। अगर आपको लगे कि क्रीम बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं है तो आप क्या करें, फ्रिज में थोड़ा देर रख दीजिए उसे दस से बारह मिनट, फिर अगेन आप उसे विप करिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरीके से क्रीम हमने बना करके तैयार कर ली और जब आप इस बोल को उल्टा करेंगे तो उसमें से बिल्कुल भी गिरना नहीं चाहिए और एकदम स्मूथ इसका टेक्सचर एकदम शाइन कर रहा है। तो आपने देखा कितना ईजी है इसे बनाना। तो इस तरीके से आप वेनिला फ्लेवर का whipping cream बना सकते हैं। अगर आपको इसी स्टेज पे चॉकलेट फ्लेवर का बनाना है तो कैसे बनाना है, आप गनाश बना लीजिए। गनाश की रेसिपी ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे दी है, लिंक आप देख लेना, वहाँ पे आपको उसकी रेसिपी मिल जाएगी। या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी को चेक कर लेना, वहाँ पे मैंने शॉर्ट वीडियो में भी दिया है गनाश कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पे ना गनाश बना करके मैंने पहले से ही रखा था। जब भी आप whipping cream के लिए गनाश बना, आप एक दिन पहले बना लें और इस गनाश को हमें ऐड करना है। तो गनाश आप अपने क्वान्टिटी के हिसाब से डालें। मैंने यहाँ पे चार से पाँच चम्मच के करीब गनाश का इस्तेमाल किया है। अब इसे अच्छी तरीके से विप करेंगे।
बहुत लोग क्या करते हैं, मेल्टेड चॉकलेट इसमें डाल देते हैं इसी स्टेज पे, बट ऐसा आप बिल्कुल मत करना। उसमें क्या होगा कि छोटे-छोटे ना जो चॉकलेट के पीसेस वो रह जाते हैं, तो आप वैसा गलती बिल्कुल मत करना, क्योंकि क्रीम ठंडी है और जैसे ही आप इसमें डालेंगे तो छोटे-छोटे ना उसमें क्रिस्टल हो जाते हैं चॉकलेट्स के। तो ये गलती तो आप बिल्कुल मत करना, क्योंकि मैंने भी एक दो बार ये गलती की थी, तो उसके बाद मैंने ये सारी चीज़ों को सुधारा है। खैर गलती से इंसान सीखता है। तो आप देख सकते हैं कि चॉकलेट फ्लेवर का भी ये हमारा whipping cream रेडी हो चुका है। तो अब आप इसे एकदम परफेक्ट तरीके से Cake की आइसिंग कर सकते हैं। तो दो हैक मैंने आपको बताया। थर्ड हैक ये है कि जब भी आप whipping cream तैयार करते हैं, स्पॉन्ज आप एक दिन पहले बना लें, क्योंकि स्पॉन्ज जब ठंडा होगा तो आपकी आइसिंग बहुत ही परफेक्ट होगी और उसके बाद आप इसे बहुत ही अच्छी तरीके से फ्लावर्स भी बना सकते हैं और इस Cake को सजा सकते हैं। तो, तो है ना एकदम परफेक्ट स्टेप। तो इन तीनों स्टेप को फॉलो करिए और अपने Cake की आइसिंग करिए, बहुत ही बढ़िया सा डेकोरेट करिए। तो आप भी इस तरीके से परफेक्ट क्रीम बनाइए और कमेंट सेक्शन में जरूर लिख करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपने इस रेसिपी को ट्राई किया है तो इंस्टाग्राम पे मुझे शेयर जरूर करना। तब तक के लिए guys, till then take care, bye bye, thank you for watching Goldie's Kitchen, bye bye.